नमस्कार जी मैं आज लक्षमीडिरी पेज पे लाइव आया हूँ और गुजराच से संदीब चौधरी पेज लाइव आया हूँ जी और आफ को जो ब्रीडिंग है एक साधारान जो पशुपालग है इसके गर पे कैसे ब्रीड तयार हो रही है ये आफ को दिखा रहे हैं जी आज ये हमारे जिगर भाई है जी आगया हो जी जिगर भाई और जैसे रिलिटिव भी है और अच्छा खाचा काम कर रहे हैं ब्रीडिंग पे जैसे शौक बहुत है इनका चीजे तियार करने का तो इनकी आज दो बैसे आपको दिखाएंगे जी जिनमें पहले हमने सिमन लगाया था सिकंदर और कोहिनूर का तो दोनों जो बफिलोस थी यहां के जिला पंचाथ में रेकोडिंग कराच स्टुकीटी दूद का और अगर बोलेंगे तो आपको ज्यादा भी लगेगा लेकिन चलो पशुपालक के मूँ से सुन लेते हैं कि जैसे की जिगर भाई इसका कितना दूद था जी 22 लिटर दूद था और अभी मानो कि कौन से ब्यांत की है यह चट्थे ब्यांत की है और आगे इस वफिलों में जिगर भाई ने पूछ के हमसे सिमन लगाया था सिकंदर का और मानो कि यह कितने मेने की हो गई अभी आठ मेने की हो गई यह चिज़ बनके आ रही है नरिश मलिक जी यह कोई बेचने वाली चीज़े नहीं है जी कोई रेट नहीं है इसका मानो कि किसान बहुत शौक से चाव से त्यार कर रहा है और मानो कि साड़े चार सो बंदे हमें अभी देख रहे हैं इसी बैस की जो दूसरी कटड़ी थी यह यह वाली है देखो आप यहीं जो बड़ी बैस है इसकी बेटी थी आज कौन से ब्यांत में है जी तीसरे के ब्यांत में है और इसने भी यहां पर गवर्मेंट में तीन बार रिकोर्डिंग करवाई है जी और इस बार तीसरे में थी ना कितना दूद्द दिया इसने साड़ी 21 किलो यहने की लिटर दूद दिया है बाईस लिटर हो सकता है हाँ जी एम किंग अत्तर जी ये मानो की है मैसाना गुजरात में बिस्तनगर रंडालकर के गाउं है जी हमारा ससुराल भी है तो आये थे यहाँ पे तो मानो की कटडिया देख ली तो सोचा की लाइव आ जाए आपको दिखाए ये चीजे क्या त्यार हो रही है इसमें हमने लगा दिया कोहिनूर का सिमन और कोहिनूर की जो चीज त्यार होके आ रही है ये वाली आई और आपको बता दे कि ये सिर्फ साड़े छे महीने की है और पूरी कोहिनूर वाली चीज इसमें देख सकते हैं अब दूसरी बात जो है बताने की वो खास ये थी कि बैस तो ये भी दूद वाली है लेकिन इसका जो लेवटा था वो इतना बड़ा हो गया था कि इसको मिलकिंग करने में भी दिक्कत आती थी प्लस इन्होंने आगी किसी को दे दी तो बंदा इनकी जैसी सेवा नहीं कर पाया और इतनी अच्छी बैस की थन बिगाड़ दिया आपको दिखाते हैं इसे गुमाओ तो जी तो अगर दूद वाली है और अगर सही से ब्रेडिंग नहीं हुआ है तो ये दिक्कत आ सकती है तो जो बैंसे दूद वाली है इसमें अडर की जो क्वालिटी है वो भी उस टाइब की होनी जाहिए कि जिसमें आगे जाके कितने भी ब्यांत लेले हम लेकिन इसमें अडर ना बिगड़े जैसे कि दन्नो है कोई अगर पहली बार देख लेगा तो ये नहीं कहेगा कि ये बही कित क्या हमें आगे जाके सुदार करना है और इस हिसाफ से करना है हां जी दीपू सिकरी जी लक्षमी डेरी फार्म डूइंग गूड वर्क देखो जी हम तो काम ही ये कर रहे हैं नहीं कभी एक मानो की चार-पांच साल से काम कर रहे हैं लेकिन काफी सारे बंदे पूछ रहे कि इसमें कोई वह बात नहीं है लेकिन जो अपना फोकस है कि जो बैंसे मानो की चैंज करनी है दूद वाली बनानी है इसमें से बटक जाएंगे और ये हर्गी मानो की नहीं तयार है हम इसके लिए चाहे जो भी हो जाए तो आपको ये वीडियो कैसा लगा ये बताना जी और एक दूसरी बात ये भी बता दे कि ऐसे हमें पता भी नहीं है ऐसी कही सारी जगाव पर ऐसी चीजे त्यार हो रही है और जहां कहीं जाते हैं और अगर देखने में आती है तो आपको दिखाने का पुरा प्रैत्न रहता है पशुपालक जो है वो बहुत मानों की आम बंदे हैं इनको अगर आप फोन करोंगे तो बाद में एक खेट का काम कप करेंगे जी मुन्ना यदुवन्शी जी कैलाश जैकर जी हमन जूशी जी संजे सिंग जी राकेश लड़िया सुथार जी मुकेश चालिया जी शामसी सुलंकी जी दीपू सुलंकी जी मुकेश पंडिच जी तेजे साहिर जी आप सब का बहुत दनवाज जी और मानों की ये वैंसे कभी अभी ये खतम होने वाली नहीं है बहुत अच्छे खरने की है और इसमें आगे जाके एक से बढ़कर एक चीज तियार की जाएगी और आपको शेयर भी किये जाएगी वीडियो आपको कैसा लगाना ये बताना जी और इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करेंगी जी बहुत बहुत धन्वाद आपका जो सब हमसे जुड़े जी थैंक्यू जी